Hello students, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में हायर एजुकेशन सिस्टम यूनिट का एक Important topic है NIRF रैंकिंग, जिससे अपकमिंग एग्जाम में आपको ज़रूर क्वेश्चंस देखने को मिल सकते हैं। सो रिसेंटली 2024 में NIRF की रैंकिंग रिलीज हुई है, जिससे रिलेटेड एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस और Important कॉन्सेप्ट्स आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आपके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इस सेशन में आप सभी एंड तक बने रहिएगा।
स्टूडेंट्स, Paper 1 में आपको हेल्प करने के लिए कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जहाँ पर आपको डेली 2 से 3 लाइव लेक्चर्स के साथ 100% सिलेबस कवर करवाने की श्योरिटी दी जाती है। इसके साथ ही आपको एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में भी ऐड किया जाएगा, जिसमें कि आप अपने टीचर से सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हो और आपको हर क्लास के बाद PDF भी मिल जाएगी, जिससे आपके नोट्स बनाने का समय बचेगा और रिविजन में आपको हेल्प करने के लिए ये मॉक टेस्ट भी हम लेकर आए हैं, जो कि पेपर के लेवल के हिसाब से ही बनाए गए हैं। ये एक ऐसा कोर्स है स्टूडेंट जो कि कम समय में Paper 1 में 100 में से आपको 80 प्लस स्कोर करने में मदद करेगा। तो आप सभी को फ्री वीडियोस भी देखनी है तो Global Online App को डाउनलोड करिए। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में आपको लिखना है कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाएंगे तो देखेंगे कंप्लीट कोर्सेज आपके सामने हैं। Unit wise and full syllabus mock test हम आपको देते हैं, जहां पर स्टूडेंट्स आपको यूनिट वाइज हम थियरी लेक्चर्स, PDF सब कुछ प्रोवाइड करवाएंगे, जो कि आपको पेपर में रिविजन करने में बहुत ज्यादा हेल्प करता है। आपके स्टेट्स के अलावा अदर स्टेट्स के PYQs भी आपको जरूर पढ़ने चाहिए, जो कि हम आपको इस कोर्स में प्रोवाइड करवाते हैं। यहाँ से आपको पता चलेगा कि अपकमिंग एग्जामिनेशन का क्या लेवल हो सकता है और किस टॉपिक में से कैसे सवाल पूछे जा सकते हैं। तो इसी के साथ ये नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके आप पूरी जानकारी ले सकते हो। सो, 29 सितंबर 2015 को मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने ये अप्रूवल दे दिया था कि NIRF रैंकिंग जैसा कुछ होना चाहिए, जिससे कि यूनिवर्सिटीज को भी और स्टूडेंट्स को भी पता चले कि हमारी कंट्री में बेस्ट कॉलेज या बेस्ट यूनिवर्सिटी कौन सी है। ओके, हर साल ये लिस्ट जारी की जाती है। ओके, इसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं। ऐसा नहीं है कि रैंडमली किसी भी यूनिवर्सिटी को सेलेक्ट कर लिया जाता है। इसके लिए बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं, जैसे ये देखा जाता है कि किस यूनिवर्सिटी में टीचिंग अच्छी है, किस यूनिवर्सिटी में प्लेसमेंट्स अच्छी हैं, ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जो हम आगे डिस्कस करेंगे। ओके, इसके बाद 2024 का क्या डेटा है, कैसे क्वेश्चंस बनेंगे, वो भी आगे मैं आपको बताऊंगी। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। सो स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम बात करेंगे पहले कि कितने पैरामीटर्स हैं जिसके ऊपर NIRF रैंकिंग किसी कॉलेज या यूनिवर्सिटी को दी जाती है। तो ये सारी चीजें आपको ऑफिशियल वेबसाइट पर भी मिलेंगी, तो हम पहले उसी साइट पर जाकर चीजों को विजिट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, हम आ चुके हैं NIRF इंडिया की ऑफिशियल वेबसाइट पर और यहाँ पर आप देखोगे कि 2024 का रैंक जो है वो जारी हो चुका है। अब सबसे पहली बात आती है कि कितने सब्जेक्ट्स पर ये काम करता है। ठीक है, ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ इंजीनियरिंग कॉलेज है या सिर्फ मेडिकल कॉलेज है। सो ओवरऑल जितनी कैटेगरीज हैं इसमें वो आपके सामने है।
सो टोटल आप देख सकते हो कि 16 कैटेगरीज हैं, जिसमें एक कैटेगरी है ओवरऑल। सो ओवरऑल कैटेगरी बताती है कि जितने भी कॉलेजेस हैं, जितनी भी कैटेगरीज हैं, चाहे इंजीनियरिंग है, मेडिकल है, फार्मेसी है, डेंटल है, सब में किस किस यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है। इसके नाम आपसे पेपर में पूछे जाएंगे कि NIRF रैंकिंग में ओवरऑल 2024 में किस यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है, वो हम आगे देखेंगे। आगे है university wise, next is colleges, research institutes, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर में, यहाँ से जरूर रिसर्च एप्टीट्यूड का क्वेश्चन बन सकता है। Then we have engineering, management, pharmacy, medical, dental, law, architecture and planning, agriculture and allied sectors, innovation यानी कि जो भी साइंटिस्ट्स वगैरह रहते हैं उन सब चीजों से रिलेटेड चीजें इसमें आती हैं, ओपन यूनिवर्सिटी, स्किल यूनिवर्सिटीज और स्टेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज। सो ये ओवरऑल कैटेगरीज हैं। ओके, अब स्टूडेंट्स अगर आप 2022 या 23 का कोई पुराना वीडियो मेरा देख रहे हो या किसी और का देख रहे हो तो आपको ये भी चीज समझनी है कि उस समय इतनी कैटेगरीज नहीं होती थी, अभी 16 कैटेगरीज हैं, उस समय सिर्फ 11 कैटेगरीज होती थी। तो अब आपको अपडेटेड डेटा को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब ये है आपके पास ऑफिशियल रैंकिंग की लिस्ट, जिसमें सबसे पहले हम देखेंगे कि कौन-कौन से पैरामीटर्स के ऊपर ये काम करता है। सबसे पहला पैरामीटर है टीचिंग, लर्निंग एंड रिसोर्सेज, जिसको आप हिंदी में बोलोगे शिक्षण, लर्निंग मतलब कुछ सीखना और रिसोर्सेज मतलब संसाधन, कि यहाँ पर टीचिंग किस लेवल की होती है, स्टूडेंट्स किस लेवल तक चीजें सीखते हैं, और रिसोर्सेज यानी कि एजुकेशन को बेहतर बनाने के लिए कौन-कौन से टूल्स, रिसोर्सेज का यूज किया जाता है, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल किया जा रहा है या नहीं। आगे है रिसर्च एंड प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस। ये वाले क्वेश्चन आपसे स्टेटमेंट बेस्ड पूछे गए हैं, तो पांचों के नाम आपको याद रखने, सीक्वेंस जरूरी नहीं है, ठीक है। रिसर्च किस लेवल पर हो रही है किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में, प्रोफेशनली जैसे प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस के अंदर आपको पता होना चाहिए कि एनईपी 2020 में भी इसकी बात की गई है कि जो भी एजुकेटर्स हैं, जो भी टीचर्स हैं किसी यूनिवर्सिटी में, उनकी पीएचडी होना ज़रूरी है, ठीक है। इसके अलावा गवर्नमेंट बहुत सारे इनिशिएटिव्स हर साल लेती है जिससे कि प्रोफेशनली टीचर्स को और ज़्यादा ट्रेनिंग दी जाती है हर साल, वो सब चीज़ें इसमें कंसिडर की जाएंगी। नेक्स्ट है graduation outcomes. Okay, next we have is outreach and inclusivity, आगे हम इनको डिटेल में पढ़ेंगे। और लास्ट है perception. Okay, outreach, inclusivity and perception. So इस पे हम आगे बढ़ते हैं। ये देखिए कौन रिलीज करता है ये information, department of higher education, ministry of education और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया।
ठीक है स्टूडेंट्स, सो यहाँ पर देखते हैं इंपॉर्टेंट पॉइंट से देखेंगे। देखिए टोटल तो 116 पेजेस की ये PDF है, सब कुछ पढ़ना पॉसिबल नहीं है, है ना, इसलिए हम क्या करेंगे, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखेंगे। सो, पहला जो पैरामीटर मैंने आपको बताया था वो था आपका टीचिंग लर्निंग एंड रिसोर्सेज से रिलेटेड, है ना। सो, इस वाले पैरामीटर में आती है स्टूडेंट की स्ट्रेंथ कितनी है, फैकल्टी स्टूडेंट रेशो यानी कि कितने फैकल्टी मेंबर्स हैं और कितने स्टूडेंट्स हैं, उसकी एक रेशो होना बहुत ज्यादा जरूरी है। मान लीजिए कि 10 स्टूडेंट्स हैं, मान लीजिए कि 100 स्टूडेंट्स हैं, उन पर सिर्फ एक ही टीचर है, तो ये रेशो गलत है। ठीक है, तो फैकल्टी और स्टूडेंट की रेशो ऐसा नहीं होना चाहिए कि हजार बच्चा है और एक ही टीचर उनको पढ़ा रहे हैं, तो वो रेशो होना भी जरूरी है, वो भी इसके अंदर चेक की जाती है कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि बहुत सारे बच्चे हैं आपके कॉलेज में लेकिन टीचर कम है। स्टूडेंट की स्ट्रेंथ कितनी है, बहुत कम बच्चे तो नहीं है आपके कॉलेज में, तो वहां से ही पता चलता है कि क्या इमेज होगी इस यूनिवर्सिटी या कॉलेज की। कितने टीचर्स ऐसे हैं जो कि पीएचडी डिग्री जिनके पास है। फाइनेंशियल रिसोर्सेज और यूटिलाइजेशन यानी कि फाइनेंशियली चीज़ें सेटअप हैं या नहीं है और उन चीज़ों को कैसे यूज़ किया जा रहा है। कहीं से अगर आपके कॉलेज या यूनिवर्सिटी को फंडिंग मिल रही है तो उस चीज़ को फिर आप कैसे यूज़ करते हो, इसको यूटिलाइज कैसे करते हो, ये आपका टीचिंग लर्निंग और रिसोर्सेज के अंदर आता है। ये जो आगे 20 25 लिखा हुआ है ना, ये ऐसा नहीं है कि स्टूडेंट की स्ट्रेंथ 20 होनी चाहिए, ये है पॉइंट्स, ठीक है, कि 20 नंबर में से स्टूडेंट की स्ट्रेंथ कितनी है उसमें से आपको कितने नंबर मिलेंगे। ठीक है, फाइनेंशियल रिसोर्सेज और यूटिलाइजेशन 20 पॉइंट्स में से आपको कितने मिलेंगे। ऑनलाइन एजुकेशन पर भी ध्यान दिया जाता है या नहीं, ये भी इसमें देखते हैं। Multiple entry and exit, Indian knowledge system and regional languages, ये आपको पता है, ये भी हमने एनईपी 2020 में पढ़ा है कि मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का सिस्टम अब हर कॉलेज में होना चाहिए कि एक बच्चा अगर फर्स्ट ईयर किसी और कॉलेज से कर रहा है, बाद में उनको किसी रीजन की वजह से दूसरी जगह पर जाना पड़े तो मल्टीपल एंट्री और एग्जिट का ऑप्शन उनके पास होना चाहिए। ठीक है, सेकेंड है रिसर्च एंड प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस। इसमें पब्लिकेशंस की कितनी पब्लिकेशंस आपके कॉलेज में से बच्चों ने की है, कितनी सिटेशंस एंटर हुई हैं, पेटेंट कितने हैं, यानी कि कितने चीजें ऐसी हैं जिस पर आपके कॉलेज का या आपके कॉलेज के स्टूडेंट्स का कॉपीराइट है। रिसर्च प्रोजेक्ट्स कितने हैं, पब्लिकेशंस और सिटेशंस सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के अंदर कितनी प्रेजेंट की गई हैं, ये भी देखा जाता है। सो, ये आसान है, रिसर्च से रिलेटेड ही टर्म्स हैं तो आसानी से याद हो सकती है। ग्रेजुएशन आउटकम बोलता है कि कितने बच्चों की प्लेसमेंट हुई है, हायर स्टडीज के लिए कितने बच्चे गए हैं, कि ग्रेजुएशन के बाद कितने बच्चे और यहाँ से आगे हायर स्टडीज में जा रहे हैं, या कितने बच्चे ग्रेजुएशन यहाँ से करके पोस्ट ग्रेजुएशन भी सेम कॉलेज से कर रहे हैं, ये चीज चेक की जाती है। यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन का क्या रिजल्ट रहता है, किस लेवल पर बच्चे पास होते हैं, ठीक है, मीडियन सैलरी कितनी है टीचर्स की, पीएचडी स्टूडेंट्स कितने हैं, ये सब आपका ग्रेजुएशन आउटकम के अंदर आएगा।
आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी के अंदर आता है विमेन डाइवर्सिटी, यानी कि विमेन के लिए आप क्या कर रहे हो, आपके रीजन के लिए क्या आप डाइवर्सिटी को एनहांस करने के लिए कर रहे हो, ठीक है। फिजिकली चैलेंज स्टूडेंट्स के लिए आपके क्या क्या रूल्स है, कितने बच्चे आपके पास आ रहे हैं, economically and socially challenge students के लिए आप क्या प्रोवाइड करवा रहे हो फैसिलिटीज, ये सब भी देखा जाता है। उसके आगे है परसेप्शन। परसेप्शन का मतलब होता है किसी पर्सन का व्यू पॉइंट, ठीक है। तो व्यू पॉइंट बताता है पीयर परसेप्शन एकेडमिक कि जो स्टूडेंट वहां पर पढ़ रहे हैं या जो टीचर वहां पर काम कर रहे हैं, प्रोफेसर्स वहां पर काम कर रहे हैं, उनके व्यूज क्या हैं इस कॉलेज को लेकर, वो भी इसके अंदर पूछा जाता है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये जितनी भी चीजें हैं इन सब का ध्यान रख के ही रैंक दिया जाता है किसी भी कॉलेज यूनिवर्सिटी को, ओके। तो ये चीजें आपको ध्यान में आ गई। जितना बेहतर ये सब कुछ होगा उतना ही बेहतर आप लोगों का कॉलेज का रैंक रहेगा। अब टोटल नंबर ऑफ कॉलेजेस की बात करते हैं तो यहाँ पर लिखा हुआ है क्लियरली, ठीक है। सो यहाँ पर क्लियर देखो लिखा हुआ है कि पार्टिसिपे participation numbers for pre registration and new registration. Table one, ऊपर वाले टेबल में ये इंपॉर्टेंट नहीं है। टेबल टू बोल रहा है participant number of overall category and domain specific ranking. So total दस हजार आठ सौ पैंतालीस कॉलेजेस ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, सारे कॉलेजेस पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, ठीक है। सो, ये भी फिलहाल इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इसके बाद आता है पेज नंबर फोर्टी पे चलते हैं जो कि इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो ये है आपके पास top ranked institutions in India. So so, सबसे पहले हम डिस्कशन स्टार्ट करेंगे ओवरऑल कैटेगरी से। तो स्टूडेंट्स यहाँ पर आपको सारे लिस्ट नहीं देखने, अब ओवरऑल कैटेगरी में अगर आप देखने जाओगे ना, सो आपको यहाँ पर टोटल हंड्रेड, हर कैटेगरी में लगभग हंड्रेड यूनिवर्सिटीज की बात की जाती है। अब हंड्रेड नाम याद रखना जरूरी भी नहीं है और पॉसिबल भी नहीं है, है ना। तो आपको क्या करना है, ओवरऑल कैटेगरी के सिर्फ टॉप फाइव या टॉप टेन याद रखने हैं, टॉप थ्री भी चलते हैं, ठीक है। आईआईटी मद्रास हमेशा की तरह ओवरऑल कैटेगरी पिछले साल 2022 में भी आईआईटी मद्रास ने ही टॉप किया था, सेकंड नंबर पर आया था इंडियन इंस्टीट्यूट, आईआईएससी बेंगलुरु और थर्ड नंबर पर है आईआईटी बॉम्बे, ठीक है। सो ये टॉप फाइव आपको एटलीस्ट याद रखने हैं, आईआईटी बॉम्बे, फिर दिल्ली, फिर कानपुर, ठीक है। एंड उससे पहले साइंस ने टॉप किया है और उससे पहले आईआईटी मद्रास जो कि हमेशा टॉप पर आता ही है। तो ये एक लिस्ट आपको ओवरऑल कैटेगरी की नोट करनी है। इसके बाद आते हैं हम यूनिवर्सिटीज पे। सो आईआईएससी बेंगलुरु, देखो ओवरऑल कैटेगरी में बेंगलुरु बेंगलुरु का रैंक टू था, है ना, और यूनिवर्सिटीज में इसका रैंक वन है। अब पेपर में सवाल यहाँ से कैसे बन सकता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बन सकता है। तो स्टेटमेंट वन में पूछा जाएगा कि NIRF 2024 के डेटा के हिसाब से ओवरऑल कैटेगरी में आईआईएससी बेंगलुरु का रैंक था टू, और स्टेटमेंट टू में बोला जा सकता है कि इस 2024 में ही आईआईएससी का यूनिवर्सिटी के अंदर रैंक था फर्स्ट, तो आपको ये रैंक पता होनी चाहिए। मैं उम्मीद कर रही हूं आप समझ रहे हो कैसे क्वेश्चन आते हैं। या फिर ये पूछा जा सकता है कि 2024 की जगह आपसे 2023 का डेटा पूछा जाए, कंपैरिजन करवाया जाए कि 2023 में ये यूनिवर्सिटी टॉप पर थी और 2024 में ये वाली यूनिवर्सिटी टॉप पर है, बताइए कौन सी स्टेटमेंट सही होगी। ओके, सो यहाँ से स्टूडेंट्स मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको चीजें समझ आ रही हैं। एक बार मुझे क्विक अपडेट आप लोग कमेंट करके दे दीजिएगा कि यस मैम चीजें समझ आ रही हैं, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही करंट अफेयर लाती रहूं। इसके अलावा भी अगर आप लोगों को कोई टॉपिक है करंट अफेयर का जो पढ़ना है वो भी चाहिए तो मुझे आप बता दीजिए, ठीक है, मैं लिंक आपके साथ शेयर कर दूंगी। सो हंड्रेड यूनिवर्सिटी में यूनिवर्सिटी में बेंगलुरु है, फिर जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी है, फिर जेएमआई है, फिर हमारे पास है Manipal academic of higher education, then पांचवें नंबर पे है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। सो आपको ये भी पूछा जा सकता है कि 2024 के हिसाब से बीएचयू का क्या रैंक था, तो आपको पता होना चाहिए कि पांचवा रैंक था, ठीक है। सो हंड्रेड हमें पढ़ने भी नहीं है, याद भी नहीं रखने हैं। आगे है पब्लिक यूनिवर्सिटी, स्टेट की पब्लिक यूनिवर्सिटीज। सो तमिलनाडु में अन्ना यूनिवर्सिटी है जो कि फर्स्ट नंबर पर आई है, ठीक है। आगे है जदवपुर, जदवपुर यूनिवर्सिटी कोलकाता में है। Then Savitribai Phule university that is in Maharashtra, ये यूनिवर्सिटी पीएचडी के लिए बहुत फेमस है, ये वाली यूनिवर्सिटी पीएचडी के लिए बहुत फेमस है, ये टॉप स्टेट पब्लिक यूनिवर्सिटीज हैं। Then we have Calcutta and Punjab universities. Okay, next we have is open universities, ठीक है। सो ओपन यूनिवर्सिटी में टॉप थ्री का ही नाम दिया गया है, ये तो फिर बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। इग्नू, यस, ये करंट अफेयर में ये क्वेश्चन मैंने आज ही पढ़ा था कि इग्नू जो है वो पहली बार ओपन यूनिवर्सिटी की लिस्ट में टॉप आया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो पेपर में पूछा जा सकता है। Indira Gandhi national open university पहली बार टॉप आई है अपनी कैटेगरी में। आगे है नेताजी साहेब सुभाष ओपन यूनिवर्सिटी और थर्ड नंबर पर है Baba Saheb Ambedkar open university that is in Gujarat. Three skill universities, पहले स्किल यूनिवर्सिटीज एडेड नहीं थी इस लिस्ट में, अब इसको ऐड किया गया है। तो पहला है Symbiosis skill and professional university that is in Pune, आपको सिटी भी पता होनी चाहिए, ठीक है। श्री विश्वकर्मा स्किल यूनिवर्सिटी पलवल और Bharatiya skill development university that is in Jaipur.
टॉप कॉलेजेस की बात करें, ओवरऑल पिछले साल जो है वो मिरांडा हाउस टॉप पर था, लेकिन इस साल हिंदू कॉलेज ने टॉप किया है। सेकेंड नंबर पर Miranda House, Stephen's College is in third rank, Ramakrishnan Mission Vivekanand Centenary College, ये ये भी आपका थर्ड नंबर पर, थर्ड पे यहाँ पर मिसप्रिंट हो चुका है, ये फोर्थ नंबर पर है, ठीक है। और आत्माराम सनातन धर्म कॉलेज जो है वो पांचवें नंबर पर है, जो कि न्यू दिल्ली में है। इसके अलावा स्टूडेंट्स आप ना कुछ फेमस यूनिवर्सिटीज भी देख सकते हो, जैसे यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो फेमस यूनिवर्सिटी कौन सी है एज सच जो यूजीसी में आज तक पूछी गई है, इनमें से कोई भी मुझे दिख नहीं रही, लेकिन फिर भी आप एक बार उस पर नजर मार सकते हो, ठीक है। चलिए धीरे धीरे देखते हैं इसको। चलिए नहीं है तो आगे फिर हम आ रहे हैं रिसर्च इंस्टीट्यूट पर। वेरी इंपॉर्टेंट रिसर्च एप्टीट्यूड या फिर हायर एजुकेशन से रिलेट करके यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। सो, पहला आईआईएससी बेंगलुरु, अगेन देखिए बेंगलुरु कॉलेज तो बहुत टॉप पर है इस बार, है ना, यूनिवर्सिटी वाइज भी ओवरऑल में सेकंड है और रिसर्च में भी टॉप है। Then IIT Madras, IIT Madras आपका ओवरऑल जो है वो फर्स्ट नंबर पर है, लेकिन रिसर्च में सेकंड नंबर पर आया है। Then Delhi, then Bombay, then Kharagpur. Research के लिए खड़गपुर जो है वो टॉप फाइव में आप लोग उसको देख सकते हो। Next we have is innovation institutions. So Bombay, Madras, Hyderabad, Bengaluru and Kanpur. So यहाँ पे बेंगलुरु जो है इनोवेशन के मामले में थोड़ा सा पीछे चला गया है। Next engineering, very important. Engineering में आप लोगों से ये पूछा जा सकता है। एक बार स्टूडेंट्स मैं ना आप लोगों को PYQ के साथ एक आइडिया भी देती हूँ। ये देखो कैसे क्वेश्चन आते हैं, यहाँ पर देखो कब लॉन्च किया गया था, बेसिक क्वेश्चन है। इसके बाद ब्रॉड पैरामीटर्स कौन कौन से हैं ये हमने अभी पढ़े, ये ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, ठीक है। दो हज़ार तेईस में कितने एडिशंस हुए थे यूनिवर्सिटीज, जैसे मैंने आपको बताया ना कैटेगरीज पहले इलेवन थी अभी सिक्सटीन है, तो थ्री कैटेगरीज 2023 में ऐड की गई थी, ओके। जैसे एग्रीकल्चर और अलाइड वाली ऐड की गई थी। इनोवेशन वाला जो पार्ट है ये भी आपका यूज किया गया था। आर्किटेक्चर वाला भी 2023 में ऐड किया गया था, इससे पहले नहीं होता था, ठीक है। NIRF का इनमें से कौन सा पैरामीटर नहीं है, तो यहाँ से मैं आपको आइडिया दे रही हूँ कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। सो हमने इंजीनियरिंग भी देख लिया। देन वी हैव मैनेजमेंट की कैटेगरी। सो मैनेजमेंट में आईआईएम अहमदाबाद हमेशा की तरह यही होता है, ये ध्यान रखिएगा बैंगलोर है, ठीक है। Then we have Kozhikode, that is in Kerala, then Delhi और कैलकाटा। इसमें आपको याद ही रखना है, एज सच कोई ट्रिक या ऐसा कुछ नहीं है, एक दो बार पढ़ोगे कुछ चीजें याद हो जाएंगी। फार्मेसी के लिए जामिया हमदर्द जो है वो बहुत फेमस है, फार्मेसी में ये टॉप करता है। Pilani is in third number. Hyderabad की जो रिसर्च यूनिवर्सिटी है वो सेकंड नंबर पर आई है। Then we have Ooty, Tamil Nadu में यूनिवर्सिटी है फार्मेसी की फोर्थ नंबर पर, और केमिकल टेक्नोलॉजी का इंस्टीट्यूट है मुंबई में फिफ्थ नंबर पर। ठीक है, अगली कैटेगरी है एग्रीकल्चर, सॉरी आर्किटेक्चर और planning, Roorkee, Kharagpur, Calcutta, Calicut, I don't know इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं, किसी को क्लियर है तो मुझे बता सकते हो। ठीक है, आगे है वेस्ट बंगाल की यूनिवर्सिटी है और फिर न्यू दिल्ली में है। लॉ की अगर हम लोग बात करें so National Law School of Indian University Bengaluru काफी बार ये टॉप पर आता है। लॉ यूनिवर्सिटी न्यू दिल्ली में जो है सेकंड नंबर पर, नलसर यूनिवर्सिटी, फिर West Bengal Judicial Science and then Symbiosis Law School. Medical colleges में आई आई आपके पास है I I Indian Institute of Medical Science, I I M S C, M S Delhi, I I M Delhi. ठीक है, then we have PGI, Post Graduation Institute of Medical Education जो कि चंडीगढ़ में है, सेकंड नंबर पर ये आया है। Christian Medical College third number, Bangalore का एक कॉलेज है fourth number, Jawaharlal Institute of PG Medical Education is in fifth position. ठीक है, सिमिलरली डेंटल का आप लोग देख सकते हो यहाँ पर students. Then we have agriculture and allied sector. Okay, so ये थी ओवरऑल कैटेगरीज जो मैंने आपको बताई। सो, आगे देखो स्टूडेंट्स, यहाँ पर ना डिटेल में चीजें लिखी हैं, इतना ज्यादा हमें पढ़ना नहीं है। इस वीडियो में मैंने जो भी बताया सिर्फ और सिर्फ यही चीजें याद रखिए। अभी आपको लग रहा होगा कि मैम ये बहुत ज्यादा लंबी वीडियो बन गई, इतना कैसे याद रखेंगे। तो आपको क्या करना है, सिर्फ पांच पैरामीटर्स याद रखने हैं, सोलह डोमेन्स जो हैं, जो सोलह कैटेगरीज है यूनिवर्सिटी की वो याद रखनी है। ओवरऑल है, एक तो कॉलेज है, डेंटल, मेडिकल, ये सब याद रखना है और सबके टॉप फाइव, एटलीस्ट टॉप फाइव आपको याद रखने हैं। ठीक है, बस इतनी सी चीजें याद रखनी है। एक दो बार दिन में एक एक बार रोज नजर मार लो, अपने आप चीजें याद हो जाएंगी।
NIRF stands for National Institutional Ranking Framework and it was launched on. So आपसे पूछा है कि NIRF को कब लॉन्च किया गया था। उससे पहले आपको बताती हूँ कि ये काम क्या करता है। सो देखिए इसमें लिखा है नेशनल, यानी कि ये इंडिया लेवल पर काम कर रहा है, एंड रैंकिंग फ्रेमवर्क।
कि ये यूनिवर्सिटीज को रैंक देने के काम आता है। सो, इसका काम क्या होता है कि जितने भी इंडिया में हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं उन सभी इंस्टीट्यूशनल्स को हर साल ये रैंक देता है, ताकि इससे क्या होता है, हमें ये भी पता चलता है कि हर साल हमारे देश में कौन सा वो कॉलेज है, कौन सी वो यूनिवर्सिटी है जो या फिर हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है जो टॉप कर रहा है, जो बेस्ट लेवल पर स्टूडेंट्स को एजुकेशन दे रहा है। इसको कब लॉन्च किया गया था? इसको 29 सितंबर 2015 को लॉन्च किया गया था एंड उसी दिन से, उसी समय से इसने अपना काम शुरू कर दिया था। इसके अलावा एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि एनआईआरएफ को किन्होंने अप्रूव किया था या किन्होंने लॉन्च किया था। सो एनआईआरएफ को एमएचआरडी के द्वारा, उस समय पे एमएचआरडी हुआ करता था, उसके द्वारा इनको अप्रूवल मिला था। अब एमएचआरडी का नाम बदल दिया गया है जो है ministry of education. I hope ये चीज आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो चुकी है। अगला क्वेश्चन है broad parameters under NIRF are. अब देखिए यूनिवर्सिटीज को रैंक तो ये देता है, मैंने आपको बता दिया किन किन चीजों का ध्यान रखते हुए, किन किन चीजों को चेक करने के बाद रैंक दिया जाता है, ये होते हैं ब्रॉड पैरामीटर्स। पहला ऑप्शन है टीचिंग, लर्निंग एंड रिसोर्सेज, कि उस कॉलेज में, उस यूनिवर्सिटी में कैसी पढ़ाई हो रही है, बच्चे कितना सीख रहे हैं, पढ़ाई के लिए स्टूडेंट्स को रिसोर्सेज यानी कि संसाधन क्या-क्या उपलब्ध करवाए जा रहे हैं। ऑप्शन टू है रिसर्च एंड प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस, कि आपके कॉलेज में कैसे लेवल पर रिसर्च हो रहा है, प्रोफेशनली काम होता है या नहीं होता है। ये दोनों चीजें, ये दोनों ऑप्शंस बिल्कुल सही हैं, ठीक है। तीसरा है ग्रेजुएशन आउटकम्स, कि कितने स्टूडेंट्स यहाँ पर ग्रेजुएट हो रहे हैं, क्या उनका ओवरऑल रिजल्ट रह रहा है, किस लेवल तक वो जा रहे हैं, तो ये भी करेक्ट ऑप्शन है। आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी, ठीक है, कि किस लेवल तक यहाँ से पढ़े हुए बच्चे पहुंच रहे हैं, किस लेवल तक स्टूडेंट्स को नॉलेज दिया जा रहा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और फिफ्थ पॉइंट है पीयर परसेप्शन, यानी कि उस कॉलेज के अंदर जो स्टाफ काम कर रहा है या जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे हैं उन सबके क्या रिव्यूज है उस कॉलेज के प्रोटोकॉल्स को लेकर के, ये भी यहाँ पर देखा जाता है। सो करेक्ट आंसर क्या है? Option number four, that is all of the given statements are absolutely true. Okay, so ये सब पैरामीटर्स हैं जिनका ध्यान रख के एनआईआरएफ सारे यूनिवर्सिटीज को रैंक देता है। अगला क्वेश्चन है how many distinct editions are there in 2023। अब देखो पहले क्या था, एनआईआरएफ में कुछ सब्जेक्ट्स भी ऐड किए गए थे, कुछ कैटेगरीज ऐड की गई थी, सब्जेक्ट्स नहीं कैटेगरीज ऐड की गई थी, ठीक है। जैसे कि ओवरऑल हमारे इंडिया में कौन सी यूनिवर्सिटी ने टॉप किया है, टॉप टेन यूनिवर्सिटीज की लिस्ट आती थी। उसके बाद इंजीनियरिंग के फील्ड में टॉप टेन यूनिवर्सिटीज कौन सी है, मेडिकल के फील्ड में कौन सी है, ठीक है, रिसर्च में कौन सी टॉप टेन यूनिवर्सिटीज है, इस तरीके से डिफरेंट कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता था और फिर रैंक दिया जाता था यूनिवर्सिटीज को। अब 2023 में कुछ और डोमेन्स यहाँ पर ऐड कर दिए गए हैं, तो इसमें पूछा है कि कितने और ऐड किए गए हैं। सो ये है टोटल 3 नए डोमेन्स जो कि 2023 में जोड़े गए हैं। क्या-क्या इनके नाम है वो भी देखते हैं। सो देखिए, पहले एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर्स से जुड़े हुए सब्जेक्ट्स जो थे या कॉलेजेस जो थे उनको NIRF रैंक नहीं देता था, उनको N R I, NIRF में इंक्लूड नहीं किया जाता था, बट अब किया जाएगा। ठीक है, आर्किटेक्चर, आर्किटेक्चर था पहले, अभी architecture to architecture and planning को इंक्लूड कर दिया गया है। अगला है integration of innovation ranking previously executed by the Atal ranking of institution on innovation achievements into India ranking to reduce the burden of institutions of providing similar data of two different agencies. अब देखिए पहले क्या था, इनोवेशन से रिलेटेड जो जो कैटेगरीज थी उसको भी NIRF के अंडर नहीं रखा गया था, उसको ARIIA के अंडर रखा जाता था, लेकिन अभी उसको भी NIRF में जोड़ दिया गया है। अगला क्वेश्चन है leading engineering institutions according to NIRF 2023 is. So 2023 में जो लिस्ट निकली थी उसमें इंजीनियरिंग में टॉप कॉलेज कौन सा है? IIT Madras, IIT Kharagpur, IIT sorry IIM Ahmedabad या फिर none of the above. So देखो IIM तो होगा ही नहीं क्योंकि M का मतलब ही मैनेजमेंट है, है ना, तो मैनेजमेंट की यहाँ पर बात नहीं की गई है, यहाँ पर इंजीनियरिंग की बात की गई है। सो करेक्ट आंसर है आपके पास IIT मद्रास। ओके, अब देखो अगर यहाँ पर इंजीनियरिंग की जगह मैनेजमेंट होता तो करेक्ट आंसर IIM अहमदाबाद होता, क्योंकि 2023 के रैंक के हिसाब से ये इंस्टीट्यूशन ने टॉप किया है। ठीक है, यहाँ देख सकते हो maintained its dominance as the top engineering institute in India for the 8th consecutive year. So देखिए पिछले 8 साल से IIT मद्रास ही इंजीनियरिंग में टॉप कर रहा है। IIT Delhi and IIT Bombay securing the second and third position. IIT Delhi second आया है और बॉम्बे में थर्ड रैंक NIRF के हिसाब से मिला है। आई होप स्टूडेंट्स आप सारी चीजें समझ रहे हो। कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी सवाल है जो परेशान कर रहा है तो बेझिझक मुझे कमेंट करके पूछ लीजिए, मैं जरूर आपकी हेल्प करूंगी। अगला क्वेश्चन है which of the following is not a parameter for ranking according to NIRF। अब नॉट पूछा है, ठीक है, टीचिंग लर्निंग रिसोर्सेज होते हैं, ये हमने देख लिया था। कैंपस प्लेसमेंट कितनी हुई है, research and professional practices, outreach and inclusivity, ठीक है, कैंपस प्लेसमेंट को यहाँ पर ये चेक नहीं करते हैं। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर 2। ठीक है, बच्चों ने कितना पढ़ा, कितना उनका स्कोर आया, वो सब इंपॉर्टेंट है। कैंपस प्लेसमेंट इंपॉर्टेंट क्यों नहीं है? क्योंकि देखिए कई बार क्या होता है, कुछ कॉलेजेस में ऐसी, अ, ऐसी कंपनीज आती है प्लेसमेंट के लिए जिनमें शायद मैं इंटरेस्टेड नहीं हूँ, मान लीजिए जैसे मुझे ऑनलाइन टीचिंग में जाना था लेकिन मेरी कंपनी, मेरे कॉलेज में ऑनलाइन टीचिंग के लिए प्लेसमेंट के लिए कोई भी कंपनी नहीं आई थी ऐसी, तो कैंपस प्लेसमेंट को इसलिए NIRF में इंक्लूड नहीं किया जाता। Which among the following is not related to the ranking of world universities? So world universities भी एक important concept होता है। So इसमें किस चीज को ऐड नहीं किया जाता, वो है QS ranking. ये क्वेश्चन ज्यादा नहीं इंपॉर्टेंट है, बस एज इट इज याद रख लीजिए। अगला है top performers in the overall category in NIRF 2023 is. So देखिए मैंने आपको बताया था ना कि अलग-अलग डोमेन्स होते हैं, इंजीनियरिंग, फार्मेसी, मेडिकल, आर्किटेक्चर, ठीक है, वो सब अलग-अलग है कि इंजीनियरिंग में कौन से कॉलेज ने टॉप किया। अब है कि पूरे इंडिया में हर एक कैटेगरी का मिलाकर किस कॉलेज ने टॉप किया, किस इंस्टीट्यूशन ने टॉप किया, ये इस, इस क्वेश्चन में पूछा है। सो करेक्ट आंसर है आईआईटी मद्रास। इंजीनियरिंग में भी ये टॉप पर है और ओवरऑल कैटेगरी में भी यही टॉप पर आया है। Okay, which reference to the national institution, with reference to the national institutional ranking framework, consider the following statements. Only the higher educational institutions in the country are considered for ranking. बिल्कुल सही है, सिर्फ हायर एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस यानी कि कॉलेज, यूनिवर्सिटीज, सिर्फ इन्हीं को कंसिडर किया जाता है, ठीक है। आपको बतानी है लेकिन इनकरेक्ट स्टेटमेंट, इस क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लीजिए वरना गलत आंसर हो सकता था, ठीक है। It is an initiative of NITI Aayog. So देखिए ये गलत है, नीति आयोग से इसका कोई भी लेना देना नहीं है। नीति आयोग क्या था पहले, प्लानिंग कमीशन, नीति आयोग हमने पढ़ा है ना, ठीक है। सो करेक्ट आंसर है टू ओनली, क्योंकि फर्स्ट बिल्कुल सही है। Which portal and document was launched by Srimati Smriti Zubin Irani, Union Minister for Human Resource Development, to meet a need for a framework that would enable parents, students, teacher, educational institutions and other stakeholders to rank institution in an objective way? So देखो ये सवाल बहुत बड़ा आपको लोगों को लग रहा होगा, लेकिन इसमें एक छो-, छोटी सी चीज बोली है कि एक इनिशिएटिव लिया गया था जिसमें parents, students, teacher, educational institution, उनकी फैसिलिटी, इन सब चीजों का ध्यान रख के यूनिवर्सिटीज को रैंक देने का कॉन्सेप्ट था। तो इसको क्या नाम दिया गया है, इसका नाम ही तो है national institutional ranking framework. Okay, अगला सवाल है with reference to national institutional ranking framework कुछ स्टेटमेंट्स दी हैं, इनको कंसिडर करना है। It is a methodology adopted by Ministry of Education to rank institutions of higher education in India. Hindi medium students भी यहाँ पर देख सकते हैं, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन मतलब शिक्षा मंत्रालय, ठीक है, बिल्कुल सही है पहली स्टेटमेंट, कब से हम यही पढ़ रहे हैं। अगला है participation in the NIRF is voluntary for all government run educational institutions. इसमें वॉलेंटरी यानी कि खुद से कोई कॉलेज वाला पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, ठीक है। अगला है Indian Institute of Science Bengaluru ranked first in the NIRF 2022 rankings in research and university category. कि IISc Bengaluru 2022 में टॉप आया था, बिल्कुल सही है। ठीक है, सेम क्वेश्चन को 2023 के कॉन्सेप्ट के साथ भी पूछा जा सकता है, तो ये आपको जरूर पता होना चाहिए। So thank you so much everyone for watching this video. I hope ये जो भी क्वेश्चंस हमने डिस्कस किए हैं ये जरूर आपके कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर दिए होंगे। एंड इसके साथ ही स्टूडेंट्स कोई कंफ्यूजन है तो भी पूछ सकते हो, एंड ये वीडियो पसंद आई है तो कमेंट करके जरूर बताइएगा। So thank you so much and I wish you all the best.